यहाँ पे एक चीज़ आपने समझनी है कि जो फेसबुक की कैंपेन है वो कई तरीके की है। जैसे अभी हमने एक ब्रांड अवेयरनेस के नाम से अभी जो हमने ब्रांड अवेयरनेस की कैटेगरी में जो हमने कैंपेन लॉन्च की थी, उसमें उसने हमसे वेबसाइट का यूआरएल नहीं मांगा। रीज़न कि हम ब्रांड को प्रमोट करना चाह रहे थे। उससे पहले हमने ट्रैफिक जनरेशन से रिलेटेड यानी इंगेजमेंट से रिलेटेड हमने एक कैंपेन बनाई थी, तो उस वक्त उसने हमसे वेबसाइट का यूआरएल मैंडेटरी मांगा था। यानी जो फेसबुक की एड्स हैं उसके मल्टीपल ऑब्जेक्टिव्स हैं, मल्टीपल तरह की डिफरेंट कैंपेन्स हम क्रिएट कर सकते हैं। अभी जो हम जो कैंपेन क्रिएट करेंगे एंड टू एंड, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, बड़ी मजे की है, वो है लीड जनरेशन। लीड जनरेशन से मुराद क्या है? देखें, at the end of the day अगर एक कंपनी या आप for example as a freelancer आप अपना online स्टोर आप आप रन करते हैं एंड you decided कि मैं कुछ बजट मंथली फेसबुक एड के ऊपर एलोकेट करता हूं ताकि मैं अपना जो online स्टोर है उसको मार्केट कर सकूं, विच इज़ वेरी लॉजिकल। लेकिन अगला सवाल आपका दिमाग में ये आएगा, लाजमन आएगा कि मैं इन्वेस्ट तो कर रहा हूं फेसबुक में, लेकिन मुझे कैसे पता लगेगा कि लोग मेरे स्टोर को विजिट कर रहे हैं? इस सवाल को आंसर करने के लिए हमने अभी देखा था फेसबुक एनालिटिक्स, हमने चीज़ देखी थी कि कितने यूज़र आ गए हैं, कितने यूज़र ने विजिट कर ली है एंड सो ऑन। लेकिन उससे भी ज़्यादा ज़रूरी चीज़ या उससे भी डिटेल लेवल की चीज़ हमारे पास फेसबुक पे मौजूद है, जिसको हम लोग बोलते हैं लीड जनरेशन फॉर्म। मतलब इसका ये है कि आप अपनी फेसबुक एड पे ही एक ऐसा फॉर्म दे दें यूज़र को जो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स ना हो, लेकिन उसके अंदर कुछ फील्ड्स हो, यानी फॉर एग्जांपल यूज़र का यूज़र नेम हो, यूज़र ईमेल एड्रेस हो उसका, ताकि आप उसको पोटेंशियली रीच आउट कर सके। यानी at the end of the day आपने ये देखना है कि मैं कितने पैसे इन्वेस्ट कर रहा हूँ फेसबुक की कैंपेन में और रिटर्न में मुझे क्या मिल रहा है। फेसबुक के फॉर एग्जांपल कैंपेन की जो आरओआई है, यानी रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, के जितने पैसे आप लगाएं उसके अगेंस्ट आपको क्या मिल रहा है, तो वो सबसे बड़ी चीज ये कि you are getting a potential potential customer. How you are getting its information, data मिल रहा है आपको उसका, फर्स्ट नेम मिल रहा है, लास्ट नेम मिल रहा है, ईमेल एड्रेस मिल रहा है, फोन नंबर मिल सकता है। सो, अब हम एक ऐसी कैंपेन क्रिएट करेंगे जिसमें हम लीड जनरेशन फॉर्म को ज़रा यूटिलाइज करके देखते हैं कि उसको लीड फॉर्म के ज़रिए हम कैसे फेसबुक कैंपेन को या फेसबुक ऐड को रन कर सकते हैं। तो इसको आइए हम रन करके देखते हैं। Facebook dot com slash बिजनेस स्लैश प्रोडक्ट्स पे गया, उसके बाद मैंने I will log in, for example मैं क्रिएट ऐड पे गया, तो अगर मैं लॉग इन नहीं हूँ तो मुझसे यूज़र नेम पासवर्ड पूछेगा, अगर मैं लॉग इन हूँ तो इट विल रीडायरेक्टली मुझे रीडायरेक्ट कर देगा फेसबुक के एड मैनेजर पे। अब Facebook slash business slash products पे गया तो अब मुझे यहाँ पे इसने फॉरवर्ड कर दिया। मैं क्रिएट ऐड पे क्लिक किया, क्रिएट ऐड पे क्लिक करने के बाद मेरे सामने एड मैनेजर का डैशबोर्ड आ गया। अब एड मैनेजर के डैशबोर्ड के ऊपर हमारे पास यहाँ मल्टीपल चीज़ें मौजूद थी। अब एक अवेयरनेस हमने करके देख ली, एक कंसिडरेशन है। अब कंसिडरेशन में ही एक, एक टाइप है, दैट इज़ लीड जनरेशन। मैंने लीड जनरेशन पे क्लिक किया, इट विल आस्क मी कि किस तरह की लीड्स देखनी है। मैं कहता हूँ कि, अ, user clicks leads for example, कोई भी नाम आप रख सकते हैं। तो ये ऑब्जेक्टिव हो गया मेरी कैंपेन का। अब यहाँ पे देखिए मुझे वो साथ साथ एक नंबर भी असाइन करी जा रहा है। मैंने कंटिन्यू पे क्लिक किया, उसके बाद मुझे वो कह रहे कि जी इसकी सेटिंग करें। ये पैनल वही है, सिर्फ ये देखें एट द एंड मेरे पास एक लीड फॉर्म एडिशनली आ रहा है, तो I will try to go there. अब मैंने नाम रखना है अपने उसका ऐड की सेटिंग का। मैं फॉर एग्जांपल इसका नाम रख देता हूँ lead data for example, rename मैंने कर दिया। उसके बाद मुझे एक फेसबुक का पेज क्रिएट करना है। फेसबुक का पेज मैं ऑलरेडी जो क्रिएट किया हुआ है टेस्ट, उसको यूज़ करता हूँ। लेकिन अब यहाँ पे देखें ज़रा, देयर इज़ अ चेंज। इस मैसेज को पढ़ें ज़रा, वो मुझे कह रहा है please read and accept Facebook lead ads term. अब ये फेसबुक की लॉगिन होने की टर्म्स एंड कंडीशन नहीं है, ये फेसबुक लीड पेज को यूज़ करने की टर्म्स एंड कंडीशन है। अगर मैं नीचे स्क्रॉल करूंगा तो देखें ये बटन डिसेबल है, मुझे आगे नहीं जाने देगा अनलेस एंड अनटिल मैं यहाँ पे क्लिक करूं और एक्सप्लिसिटली टर्म्स पे एग्री करूं। लीड जनरेशन की अब ये, अ, है, क्या नाम है, टर्म्स एंड कंडीशन। उसके बाद मैं फॉर एग्जांपल यहाँ पे लिख देता हूँ कि I am interested in let suppose, let suppose in Italy, Italy Pakistan की ऑडियंस में मैं इंटरेस्टेड हूँ। उसके बाद ये रीच आउट मेरे पास आ रहे हैं। मैं कहता हूँ जी कि, अ, मेरे पास 25 से लेकर।
45 तक एज ग्रुप आ जाए, उसके बाद जेंडर सारे मौजूद हों। I want to quickly move to this lead form. उसके बाद मैंने बजट उसको बोल दिया, जो प्लेसमेंट है वो, वो मैं ऑटोमेटिक ही रखना चाह रहा हूँ। जो लीड बजट है मैं उसको फाइव, वन डॉलर कहता हूँ फॉर एग्जांपल पर डे। और मैं जो कैंपेन है उसकी जो स्टार्टिंग सेटिंग टाइम है 15 अप्रैल से स्टार्ट करवाना चाह रहा हूँ मैं, और मैं इसे कहता हूँ लेट सपोज ये ख़त्म कर दे इसको ट्वेंटी सेकेंड अप्रैल को, तो ये टोटल अमाउंट आ गई मेरे पास। उसके बाद मैं कंटिन्यू पे क्लिक किया। This would be the interesting part. ये आइडेंटिटी ऑटोमेटिकली उसने उठा ली है ये टेस्ट पेज की, इसको मैं अभी नहीं छेड़ता। नाउ लुक हेयर, ये एक नई ऑप्शन, बाकी तकरीबन चीज़ें वही हैं सारी, बाकी चीज़ें फ़र्क नहीं है, इसलिए I don't want to spend more time here. This look here, lead form. अब आप अपनी फेसबुक के ऐड के ज़रिए लोगों का डाटा गैदर करना चाह रहे हैं, उन लोगों का जो आपकी वेबसाइट पे या फेसबुक ऐड के ज़रिए फेसबुक ऐड पे वो क्लिक कर रहे हैं। यहाँ पे मैं यहाँ अगर चाहूँ तो मैं यहाँ पे टेक्स्ट भी दे सकता हूँ, for example lead data for example, और ये मुझे साथ साथ प्रीव्यू नज़र आ रहा है। उसके बाद मैं हेडलाइन भी दे सकता हूँ, need to capture data for for example research. तो ये साथ साथ देखें मेरा ऐड भी प्रीव्यू होता जा रहा है। उसके बाद मैं यहाँ पे क्रिएट करता हूँ लीड फॉर्म। लीड फॉर्म जब मैं क्रिएट कर रहा हूँ तो वो मुझसे पूछ रहा है कि फॉर्म की टाइप क्या है। फॉर्म की टाइप से मुराद ये है कि क्या आप हाई वॉल्यूम यानी बहुत ज़्यादा लोगों तक रीच आउट करना चाह रहे हैं कि या लो इंटेंट है। मैंने कहा जी कि लो इंटेंट थी, फॉर्म टाइप मैंने मोर वॉल्यूम बोल दिया। उसके बाद मुझे कह रहे हैं Introduction लिख दें फॉर्म का, ऑप्शनल है, मैं इसको स्किप करता हूँ। मैंने क्वेश्चंस पे आया। नाउ लुक हेयर, ये एक्चुअली यहाँ पे मैं आपको लेके आना चाहा था द इंटरेस्टिंग पार्ट कि अब आप लोगों यही फॉर एग्जांपल कोई आपकी आपके जो जो वो है क्या नाम है आपका फेसबुक का ऐड है वो वहाँ पे कोई लैंड की है, तो राइट साइड पे देखते जाएं कि अब वो आपसे पूछ रहा है कि प्लीज़ फिल इन डेटा। अब आप लोगों से सर्वे कर रहे हैं सॉर्ट ऑफ जो आपकी ऐड पे आए हैं। पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन है यूज़र इन्फॉर्मेशन, ये ईमेल, मैंने ईमेल पे क्लिक किया, यहाँ ईमेल पे क्लिक किया हुआ है तो यहाँ पर नीचे एक टेक्स्ट बॉक्स आ गया, एंटर योर आंसर, यानी ईमेल एंटर करें। फुल नेम पे किया हुआ है, ये हेडिंग यहाँ पे आ रही है, enter your name. Let's suppose मैं एक क्वेश्चन और ऐड करता हूँ, short question, enter your सेल नंबर। मैंने इस पर क्लिक किया, एंटर योर सेल नंबर। अब यहाँ पे अभी ये टॉप पे देखिए आपके पास आ रहा है enter your cell number. So ये मैं क्या जमा कर रहा हूँ, ये मैं उन लोगों का डेटा जमा कर रहा हूँ जो मेरी फेसबुक के ऐड पे आएंगे। यानी ये मेरा राइट साइड पे ऐड बन रहा पूरा, लेकिन अब प्लस पॉइंट ये है कि इसी ऐड में मैं यहाँ पे लोगों से इंफॉर्मेशन भी मांग रहा हूँ। इसको हम लोग बोलते हैं रियल टाइम लीड कन्वर्जन, कि हज़ार यूज़र वेबसाइट पे आए, जितने लोगों ने ये फॉर्म फिल किया होगा उतने लोगों का मुझे मुझे एक्चुअल पता लग जाएगा, दे पोटेंशियली वुड बी, यानी ये वो लोगों का डाटा है जिनको मैं रीच बैक कर सकता हूँ, जिनको मेरी से, सेल्स टीम रीच बैक कर सकती है, ताकि ये हमारे एक पोटेंशियल क्लाइंट है। तो मैंने कहा जी कि प्राइवेसी का फॉर्म भी दिखाओ, यानी ये जो प्राइवेसी का फॉर्म है ये भी आ गया, और थैंक यू स्क्रीन भी दिखा दो, यू आर ऑल सेट, ख़त्म, एंड व्यू वेबसाइट। तो द इशू इज़ कि ये हमने एक एक ऐड क्रिएट किया है, फेसबुक ऐड क्रिएट किया है, जिसमें पूरे का पूरा एक लीड जनरेट हो रही है। अब मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ for example thank you screen, और अगर मैं इसको सेव कर दूंगा तो this will be, this I can use to use it later on. So ये मेरा एक एक फॉर्म क्रिएट, एक एक एडवर्ड क्रिएट हो गया जिसको मैं यूज़ कर सकता हूँ। यहाँ मैं फॉर्म का, ओके, यहाँ फॉर्म का नाम भी लिखा, लेकिन मैंने I will write the form name. तो अब मेरा जो फेसबुक ऐड है उस पर इस तरह का फॉर्म नज़र आना शुरू हो जाएगा। You can add more headings, आप उससे ये पूछ सकते हैं कि उसका प्रोडक्ट कैसा लगा। आप ये भी पूछ सकते हैं कि ऐड का जो टेक्स्ट है वो यूज़फुल था नहीं था, रेलेवेंट था नहीं था। तो मैं कहने का मतलब ये है कि फेसबुक ऐड के ज़रिए आप अपना पूरे का पूरा बिजनेस ड्राइव कर सकते हैं और अपने पोटेंशियल कस्टमर्स को आइडेंटिफाई कर सकते हैं।